जल्दी जल्दी सब लोग ज्वाइन कर लो, वी आर लाइव नाउ। तो कल हम लोग प्रीवियस ईयर यानी neet 2020 का क्वेश्चंस कर लिए थे, कहाँ तक? क्वेश्चन नंबर 30 तक कर लिए थे। आज हम लोग और उसके आगे जो है 30 क्वेश्चन और करेंगे और इसी तरह कल ये हम लोग का जो है सेशन ख़त्म हो जाएगा neet 2020 का। उसके बाद जो फेज़ 2 हुआ था 2020 में उसको हम लोग कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो अगर आ जाओ सब लोग जल्दी जल्दी, और अगर पीछे किसी क्वेश्चन में किसी कोई कोई प्रॉब्लम है तो वो डाउट पूछ सकता है। और अगर इसका पीडीएफ आप लोग को चाहिए तो जो Telegram channel है आप लोग उसको लिंक से ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर टेलीग्राम पे बाय नेम मेरे नाम से सर्च करके भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। punita singh नाम से आप लोग ज्वाइन करके सर्च कर सकते हैं उसको। स्टार्ट करें हम लोग। कल 30 क्वेश्चन तक कर लिए थे, आज आगे करते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 31 से लेकर के 60 तक हम लोग कंप्लीट करेंगे। ऑलराइट, क्वेश्चन नंबर 31 देखते हैं हम लोग क्या है ये question. Meiotic division of the secondary oocyte is completed, यानी कि जो ये ओवम रिलीज होता है वो मियोटिक फर्स्ट में होता है। उसमें क्या होता है, मियोसिस फर्स्ट कंप्लीट हो जाता है जब ओवम रिलीज होता है तब, लेकिन वो क्या होता है, अरेस्टेड रहता है। और जब बाद में फर्टिलाइजेशन होता है यानी at the time of fusion, जब स्पर्म और ओवम मीट होते हैं तब क्या होता है, मियोसिस सेकंड कंप्लीट हो जाता है। सेकेंडरी oocyte है ना, इसी को हम लोग ओवम भी बोलते हैं। ये कब कंप्लीट होता है, मियोसिस 2, जब स्पर्म और ओवम एक साथ फर्टिलाइज होते हैं। या तो ऑप्शन में ये दिया रहेगा या तो दिया रहेगा at the time of fertilization, तो वो दोनों ही सही होता है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 32। This is the what, according to Robert May the global species diversity is about. तो ये जो है क्वेश्चन है बायोडाइवर्सिटी का क्वेश्चन है, इकोलॉजी का।
जिसमें कि रॉबर्ट मे क्या एस्टिमेट किए थे कि अभी तक कितना स्पीसीज फाउंड किया गया है, सेवन मिलियन। और बहुत सारे साइंटिस्ट जो बाद में आए वो लोग क्या बोले थे कि अप्रॉक्स ट्वेंटी टू फिफ्टी मिलियन अभी किया गया, मतलब हाँ किया जा चुका है, या फिर स्पीसीज, सॉरी स्पीसीज जो अभी तक ग्लोबल स्पीसीज हैं वो कितने हैं, twenty to fifty million. But Robert May जो है वो क्या बोल रहे थे कि ओनली कितना है, सेवन मिलियन है। तो ये मतलब उतना करेक्ट नहीं था, बट अगर पूछा गया है रॉबर्ट मे के बारे में तो हम लोग क्या लगाएंगे, सेवन मिलियन। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री की तरफ। The first phase of translation is, तो हम लोग एक सेंट्रल डोगमा पढ़ते हैं uh, जो uh, कुछ इस तरह से होता है। पहले क्या होता है, डीएनए से क्या बनता है, आरएनए बनता है, और अगेन आरएनए से क्या बनता है, प्रोटीन बनता है। तो यहाँ पे तीन तरह का होता है। सबसे पहले जो होता है क्या होता है, डीएनए टू डीएनए बनता है, देन सेकंड में डीएनए से आरएनए बनता है जिसको हम लोग ट्रांसक्रिप्शन बोलते हैं, और उसके बाद जो लास्ट प्रोसेस जहाँ पे प्रोटीन बनता है, जहाँ पे प्रोटीन बनता है उसको हम लोग ट्रांसलेशन बोलते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा गया है कि फर्स्ट फेज ट्रांसलेशन का कौन सा होता है, तो ऑप्शन है फर्स्ट क्या है, binding of M R N A to ribosome. तो एक डायग्राम दिया हुआ है जिसमें एम आर एन ए क्या है, अ, ये जो लाइन होता है वो एम आर एन ए होता है और यहाँ से राइबोसोम का दो स्ट्रक्चर बाइंड करता है। तो ये जो स्टेप है ये बहुत बाद में होता है। जो सबसे पहला स्टेप होता है वो क्या होता है, charging of T R N A, या इसको हम लोग मैसेंजर, I mean sorry adapter R N A भी बोलते हैं। एम आर एन ए को हम लोग मैसेंजर आर एन ए बोलते हैं और जो टी आर एन ए है उसको हम लोग एडेप्टेटर आर एन ए भी बोलते हैं। तो यहाँ पे सबसे जो फर्स्ट स्टेप है वो होता है charging of T R N A, जिसको हम लोग बोलते हैं अमीनो असाइलेशन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, option number three, amino acylation. हम लोग जब भी किसी ऑप्शन को पढ़ेंगे तो हम लोग चारों एक साथ रीड करेंगे और उसमें से जो भी रिमूव करने वाला होगा सबसे पहले उसको रिमूव कर देंगे। लाइक ऑप्शन टू तो हो नहीं सकता है, रिकॉग्निशन ऑफ डीएनए मॉलिक्यूल, तो यहाँ पे डीएनए से किसी तरह का लेना देना नहीं है और किसमें किसमें हो सकता है। तो ये जो फर्स्ट स्टेप यहाँ पे दिया हुआ है ये बहुत बाद में आता है, तो इसको हम लोग पहले एलिमिनेट कर सकते हैं। देन जो लास्ट है रिकॉग्निशन ऑफ एंटीकोडोन, तो यहाँ पे चार्जिंग के बाद ही होता है ये एंटीकोडोन का रिकॉग्निशन। तो ये, ये दोनों में कंफ्यूजन हो सकता है। और ये जो है बहुत बड़ा चैप्टर है मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस, तो इसको बहुत बार रीड करने से क्या है ये सारा चीज़ याद हो जाएगा। तो ये इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन थ्री। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर की तरफ।
थर्टी फोर है, which of the following regions of the globe exhibit highest species diversity. तो ये हम लोग को पहले से ही रटा रटाया रहता है। इसमें ऑप्शन देख लेते हैं, Western Ghats of India, Madagascar, Himalayas and Amazon forest. तो सबको पता होगा कि सबसे बड़ा स्पीसीज डाइवर्सिटी कहाँ का है, अमेजन रेन फॉरेस्ट का सबसे बड़ा डाइवर्सिटी होता है, स्पीसीज डाइवर्सिटी। ऑलराइट, इजी था ये। और ये सारा जो क्वेश्चन है कहाँ से है, सारा का सारा NCERT से ही है। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, which of the following statement is not correct. Option one है, in man insulin is synthesized as a pro insulin, या प्रो इंसुलिन बनता है सबसे पहले। देन, uh, ये जो क्वेश्चन है, uh, ये कहाँ का क्वेश्चन है, जो ये जो क्वेश्चन है ये है बायोटेक्नोलॉजी का जो सेकंड चैप्टर है ये वहाँ का है, आई थिंक सो। हाँ, वहीं का ये क्वेश्चन है कि इंसुलिन जो है वो सबसे पहले क्या होता है, प्रो इंसुलिन होता है। देन वहाँ पे एक एक्स्ट्रा पेप्टाइड बॉन्ड होता है जिसको हम लोग सी पेप्टाइड बोलते हैं, और बाद में क्या है, ये सी पेप्टाइड अलग होता है। लाइक यहाँ पे ये तीन तरह का बॉन्ड होता है जो कि डाइसल्फाइड ब्रिज से जुड़ा हुआ रहता है। ये है ए, ये है बी और ये सी है। बाद में जो प्रो इंसुलिन है जब मैच्योर होता है तो बीच वाला जो है यहाँ पे प्रो, अ, सी जो है वो क्या होता है, अलग हो जाता है और सिर्फ ए और बी बच जाता है। हम इसको क्लियर करके लिख देते हैं, ए और बी बच जाता है जो कि डाइसल्फाइड ब्रिज से बॉन्डेड रहता है। तो यहाँ पे जो सेकंड है वो तो क्या है, सही है, क्योंकि यहाँ पे नॉट करेक्ट पूछा है, तो ये फर्स्ट भी सही है, सेकंड सही है। नेक्स्ट है, the functional insulin has A and B chains linked together by hydrogen bonds. Read carefully, यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्ड्स नहीं होना चाहिए, क्या होना चाहिए यहाँ पे, डाइसल्फाइड बॉन्ड या फिर डाइसल्फाइड ब्रिज। ऑलराइट, और लास्ट क्या है, genetically engineered insulin is produced in E coli, या उसको हम लोग एस्केरिचिया कोलाई भी कहते हैं, जो कि एक बैक्टीरिया है। तो लास्ट वाला भी सही है, यानी कि यहाँ पे गलत कौन सा है, नॉट करेक्ट हो गया ऑप्शन थर्ड। क्यों है, क्योंकि यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्ड दिया हुआ है। जो इंसुलिन है, अ, जो, अ, इनिशियली जो इंसुलिन बनाया जाता था वो पिग के पैनक्रियाज से लेकर के बनाया जाता था ह्यूमन के लिए इंसुलिन, उम, जैसे जो डायबिटिक पेशेंट होते हैं उनके लिए। लेकिन बाद में क्या है, यहाँ पे हम लोग इकोलाई का यूज़ करने लगे जो कि एक बैक्टीरिया है, और ये बीस मिनट में क्या होता है, डिवाइड होता है और अपना, अ, जो, अ, अपना नंबर है उसको डबल ट्रिपल इस तरह से बीस मिनट में डबल, देन अगेन फोर्टी मिनट में फोर टाइम्स, इस तरह से वो इंक्रीज होते जाता है और इंसुलिन क्या होता है, बनते जाता है। तो अभी जो इंसुलिन प्रोडक्शन होता है किसके द्वारा होता है, इकोलाई या फिर एस्केरेचिया कोलाई, जिसको हम लोग जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन कहते हैं। दिस इज क्लियर, इसका आंसर थ्री हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स की तरफ। थर्टी सिक्स में यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट दिया हुआ है। The transverse section of a plant shows following anatomical feature. Anatomy मतलब क्या होता है, प्लांट के अंदर का जो फीचर है या फिर प्लांट के अंदर के स्ट्रक्चर्स के बारे में यहाँ पे बताया हुआ है। फर्स्ट क्या है, large number of scattered vascular bundle. तो जो हम लोग एनाटॉमी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट पढ़ते हैं उसमें स्कैटरेड वैस्कुलर बंडल के बारे में दिया हुआ है, और जो कि किससे सराउंडेड होता है, बंडल सीट से। ये किसका फीचर से, ये सारा बताना है। ए है। देन बी क्या है, large conspicuous parenchymatous ground tissue. तो सब में ही होता है ग्राउंड टिश्यू पैरेन्काइमेटस, बट यहाँ पे लार्ज है और कॉन्स्पाइकस है। देन है vascular bundle conjoint and close. तो यहाँ पे कंज्वाइंट से क्या पता चल रहा है, किसमें होना चाहिए, स्टीम में होना चाहिए, क्योंकि अगर रूट होता तो रूट में कैसा होता, रेडियल होता, ठीक है। और क्लोज्ड है यानी कि सेकेंडरी नहीं हो सकता है, क्योंकि अगर सेकेंडरी होगा तो उसमें कैम्बियम होगा, और कैम्बियम अगर होगा तो कैम्बियम में कैसा होता है, ओपन होता है। तो यहाँ से हम लोग दो चीज़ पता किए कि ये एक तो स्टीम होगा और कैसा नहीं होगा, ये, अ, सेकेंडरी नहीं हो सकता है क्योंकि क्लोज्ड बोल रहा है, तो यहाँ पे कैम्बियम एब्सेंट है, यानी इससे ही पता चल रहा है कि कैसा होगा, सेकेंडरी इसमें नहीं कैरेक्टर है, यानी कि ये मोनोकॉट होगा और रूट नहीं होगा, क्या होगा, स्टीम होगा। और बोल रहा है यहाँ पे कि फ्लोएम पैरेन्काइमा भी एब्सेंट है, तो क्या होना चाहिए इसका आंसर, ऑप्शन हम लोग देख लेते हैं। ये चार ऑप्शन है। फर्स्ट है मोनोकॉटिलेडन स्टीम है, तो यही होगा आंसर। आगे भी ऐसे हम लोग देख लेते हैं। रूट होगा नहीं, रूट होगा नहीं, तो ये दोनों तो कैंसिल। देन डाइकॉटिलेडन्स होगा नहीं, क्यों, क्योंकि यहाँ पे क्लोज्ड है वैस्कुलर बंडल, यानी कि कैम्बियम एब्सेंट है, तो डाइकॉटिलेडन जो है उसमें सेकेंडरी कैरेक्टर होता है, तो वहाँ पे तो कॉटिलेडन हो, सॉरी, वहाँ पे तो ओपन होगा, तो ये भी नहीं होगा। तो हम लोग ऑप्शन एलिमिनेट कर लिए, तो कौन सा होगा, ऑप्शन फर्स्ट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स हो गया। देन आगे चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन। इस जो मतलब पिछले बार जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें इतना ज़्यादा मैच द फॉलोइंग है ना, और सारा बहुत ही ईजी है। इसमें भी आप लोग देखिएगा कि सिर्फ एक आंसर से ही क्या होगा, सारा का सारा मैच हो जाएगा। यहाँ पे फर्स्ट है six to fifteen pairs of gill slits. ये किस में होता है, अ, जो साइक्लोस्टोम्स होता है, सब कॉर्डेट हम लोग देखते हैं पाइसेस, ठीक है।
उसमें साइक्लोस्टोम्स होता है जिसके पास जॉ नहीं होता है, जॉलेस होता है और उसके पास पेयर गिल स्लिट नहीं होता है। तो ए का क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। ऑप्शन देख लेते हैं, ए का टू किस में है, सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट में। तो टाइम वेस्ट नहीं करना है, ये ही आंसर होगा। You can match the others, alright. Like यहाँ डी देखिए, पॉइजन स्टिंग, तो ट्राइगन में क्या होता है, पॉइजन स्टिंग होता है। फिर से इलेक्ट्रिक रे अगर रहता है तो वो टॉर्पीडो में होता है, जो एनिमल किंगडम का एग्जाम्पल है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट होगा। सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन से पता चल गया। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी एट की तरफ। थर्टी एट, थर्टी एट क्या है, from his experiment S L Miller produce amino acid by mixing the following in a closed flask. ये, अ, जो है इवोल्यूशन के बारे में, इवोल्यूशन का ये एक स्टेटमेंट है जहाँ पे, अ, जो केमिकली हम लोग प्रोड्यूस करते हैं, मतलब इन्वायरमेंट बनाते हैं जिसमें केमिकल रिएक्शंस होते हैं, तो कौन-कौन सा एलिमेंट उसमें यूज़ होता है और उसका टेम्परेचर कितना होता है। तो वो बिल्कुल डिटेल में वहाँ पे दिया हुआ है कि जो टेम्परेचर होता है बहुत हाई होता है, 800 डिग्री सेल्सियस होता है। तो यहाँ पे ये दोनों तो पहले ही हट गया, 600 डिग्री सेल्सियस होगा नहीं। और दूसरा यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन, जो ऑप्शन का जो फर्स्ट एलिमेंट या फर्स्ट मॉलिक्यूल है वो देख सकते हैं, जो यहाँ पे है दिया हुआ है C H four. C H four क्या होता है, मीथेन होता है, ठीक है। लेकिन ये सी एच थ्री क्या है, सी एच थ्री क्या है, ये तो मतलब मिथाइल यहाँ पे कह नहीं सकते क्योंकि कुछ भी यहाँ पे क्या है एडेड यहाँ पे नहीं है, और इसका क्या है, अ, जो पूरा बॉन्ड है इसका कंप्लीट नहीं है, तो I think ये नहीं होना चाहिए अगर हम लोग केमिस्ट्री पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो। और ऐसे भी बुक में दिया हुआ है कौन-कौन सा, अ, ये मॉलिक्यूल लगता है, C H four, hydrogen, N H three and water vapour. Alright, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, question number, अ, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन की तरफ। Embryological support for evolution was disapproved by. ये थोड़ा सा मतलब NCERT से हल्का बाहर है, बस ये एक यही क्वेश्चन है जो थोड़ा सा बाहर है, जिस जो साइंटिस्ट हैं उनका NCERT में कहीं पे दिया हुआ नहीं है, लेकिन हम लोग ऑप्शन से एलिमिनेट कर सकते थे। यहाँ पे कौन-कौन ऑप्शन नहीं हो सकता है पहले उसको हटाते हैं। सबसे पहले बोल रहा है कि आ, कौन डिसअप्रूव्ड किए थे एम्ब्रायोलॉजिकल सपोर्ट को, तो जो चार्ल्स डार्विन, डार्विन थे वो तो सपोर्ट करते थे उसको, अल्फ्रेड वैलेस थे तो उनका मतलब अलग ही सेक्शन था, वो डार्विन के साथ में ही मतलब दोनों मतलब इंडिपेंडेंटली स्टडी किए थे। ओपेरिन और हेल्डन वो तो वो केमिकल वाला जो अभी हम लोग एसल मिरर एक्सपेरिमेंट पढ़े थे वो क्या है, ओपेरिन और हेल्डन मिलकर ही किए थे। तो इसमें एक ही ऑप्शन बच रहा है जो कि अलग है, और यही एक ऑप्शन है जो कि NCERT में मतलब इनका नाम नहीं दिया हुआ है। तो ये क्या हो जाएगा, Karl Ernst von Baer. Alright, then next thirty nine हो गया, फोर्टी।
What is the process is responsible for facilitating loss of water in liquid form from the tip of grass blade at night and in early morning. हम लोग देखते हैं ना उसको, जैसे सुबह सुबह पौधा के ऊपर में थोड़ा थोड़ा पानी, मतलब जो पत्ता होता है उसके ऊपर में पानी जमा होता है, जिसको हम लोग सीत बोलते हैं हिंदी में। तो वो जो होता है एक प्रोसेस के कारण होता है। वो प्रोसेस क्या है, उसको हम लोग गटेशन बोलते हैं। जो प्लांट के अंदर में जो पानी होता है, या तो रात में blades at night and in early morning, या तो बहुत रात में और जो सुबह सुबह होता है वहाँ पे क्या वाटर इन लिक्विड फॉर्म में देखने को मिलता है। किसके कारण होता है वो, उस प्रोसेस को तो बोलते हैं गटेशन, ठीक है। और वो किसके कारण होता है, वो रूट प्रेशर के कारण होता है, ठीक है। या फिर इस रूट प्रेशर जो होता है कैसा होता है, पॉजिटिव इम्पैक्ट होता है, जिसके कारण पानी ऊपर की तरफ आ जाता है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, रूट प्रेशर। फोर्टी हो गया। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन की तरफ। Secondary metabolites such as nicotine, uh, strychnine and caffeine are produced by plants for their nutritive value, growth response, defense action and effect on reproduction. तो यहाँ पे जो अगर कोई प्लांट uh, कुछ ऐसा सेकेंडरी मेटाबोलाइट प्रोड्यूस कर रहा है, लाइक uh, बहुत सारे प्लांट होते हैं जिस पे अगर कोई बर्ड्स या समथिंग आकर के बैठे तो वो क्या होता है, मर जाता है, क्योंकि उसके ऊपर कुछ ऐसा केमिकल्स होता है जो प्लांट प्रोड्यूस करता है जिसके कारण वो अपने आप को बचा सके, यानी अपने आप को सेव कर सके। उसको हम लोग बोलते हैं डिफेंस एक्शन। तो ये जो सेकेंडरी मेटाबोलाइट जो प्लांट प्रोड्यूस करता है वो क्यों प्रोड्यूस करता है, अपने डिफेंस के लिए। उसका एक अलग तरह का डिफेंस मैकेनिज्म होता है। लाइक बहुत सारे जो बर्ड्स या फिर बटरफ्लाई वगैरह होते हैं, वो सब भी क्या कुछ केमिकल्स रिलीज़ करते हैं ताकि उनको कोई नुकसान नहीं पहुंचा पाए। कोई खाने आए तो पहले ही उसके स्मेल से या फिर उसको टच करते ही क्या हो, वो प्रेडेटर वहाँ से चला जाए, उसका टेस्ट अच्छा नहीं लगे तो वहाँ से जा सकता है। ये क्या है, एक तरह का डिफेंस मैकेनिज्म है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डिफेंस एक्शन। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, the oxygenation activity of Rubisco enzyme in photorespiration leads to the formation of. Options are uh, two molecule of three carbon, one molecule of three carbon compound, one molecule of six carbon compound and one molecule of four carbon compound and one molecule of uh, two carbon compound. तो यहाँ पे जो है जो फोटो रिस्पायरेशन होता है, ऐसे अगर नॉर्मल जो है जो रूबिस्को एंजाइम है वो तो थ्री PGA इसमें कन्वर्ट हो सकता था, दो मॉलिक्यूल ऑफ थ्री पीजीए, लेकिन ऐसा होता नहीं है फोटो रिस्पायरेशन में। वो ओ टू के प्रेजेंस में क्या होता है, जो थ्री कार्बन वाला कंपाउंड एक है, अ, फॉस्फोग्लाइकोलेट और एक होता है फॉस्फोग्लिसरेट। तो दो तरह का कंपाउंड बनता है, जिसमें कि एक होता है थ्री कार्बन वाला फॉस्फोग्लिसरेट और एक और होता है फॉस दो कार्बन का फॉस्फोग्लाइकोलेट। तो अगर यहाँ पे जो लास्ट ऑप्शन है, अगर यहाँ पे रहता कि one molecule of three carbon, three carbon compound and one molecule of two carbon compound, तो ये सही होता, लेकिन यहाँ पे ऐसा है नहीं, यहाँ पे फोर कार्बन है तो ये गलत होगा। क्या हो जाएगा इसमें, one molecule of three carbon compound और एक मॉलिक्यूल होता है जो दो कार्बन का कंपाउंड होता है, जिसको हम लोग फॉस्फोग्लिसरेट बोलते हैं, और एक फॉस्फोग्लाइकोलेट होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकंड। ऑलराइट, 42 हो गया। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं question number 43। BT cotton variety that was developed by the introduction of toxin gene of Bacillus thuringiensis is resistant to, यानी कि एक जो बीटी कॉटन है जिसको हम लोग बैसिलस थुरिंजिएंसिस बोलते हैं, वो किसके, किससे रेजिस्टेंट होता है? तो हम लोग एक क्राइजीन भी बोलते हैं इसको, क्राइजीन किसको, बीटी कॉटन को हम लोग या बैसिलस थुरिंजिएंसिस को हम लोग क्राइजीन भी बोलते हैं, जिसमें कुछ, अ, तीन तरह का आता है, एक cry one A C, then the cry, cry one A B, cry two A C and cry two या क्राई वन आई थिंक, हाँ क्राई वन ए सी होता है। तो ये तीनों होता है, जिसमें क्या क्या होता है, एक तो बॉल वर्म होता है और एक कॉर्न बोरर होता है। तो ये दोनों जो है रेजिस्टेंट होता है किससे, इंसेक्ट पेस्ट से रेजिस्टेंट होता है। और ये कैसा है, बीटी कॉटन जो है इंसेक्ट पेस्ट से रेजिस्टेंट होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, not insect predator, not plant nematodes, not fungal disease. इसका आंसर होगा इंसेक्ट पेस्ट से रेजिस्टेंट होता है BT cotton variety. Alright, then question number 44। आज हम लोग क्वेश्चन नंबर 60 तक कंप्लीट कर लेंगे। देन कल क्या है, ये टोटल जो हम लोग का, अ, 2020 का जो पेपर था वो ख़त्म हो जाएगा। देन हम लोग स्टार्ट करेंगे जो फेज़ 2 हुआ था 2020 में, उसको स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे अभी हम लोग अप्रॉक्स 50 क्वेश्चन करने वाले हैं। तो अभी तक सिर्फ और सिर्फ एक क्वेश्चन है जो आउट ऑफ NCERT है, लेकिन उसको भी हम लोग टेक्निकली सॉल्व कर सकते थे ऑप्शन एलिमिनेट करके। तो बहुत इजी देख सकते हैं आप लोग, जो एनटीए जिस तरह से क्वेश्चन, अ, मॉडिफाई करके बना रही है वो बहुत ही ईजी है।
आगे हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर 44 पे। क्या है, which of the following refer to correct examples of organism which have evolved due to changes in environment brought about by anthropogenic action. What is anthropogenic action? Anthropogenic action जो है किसको बोलते हैं एंथ्रोपोजेनिक? जो मैनमेड एक्शन होता है ना, यानी कि ह्यूमन या मैनमेड, मैनमेड एक्शन को एंथ्रोपोजेनिक एक्शन बोलते हैं। ज-, अ, मतलब वैसा कंडीशन जो ह्यूमन द्वारा क्रिएट किया हुआ है उसको एंथ्रोपोजेनिक एक्शन बोलते हैं। तो यहाँ पे पूछ रहा है कि कौन-कौन सा एग्जाम, यहाँ पे जो एग्जाम्पल है वो मैनमेड एक्शन या एंथ्रोपोजेनिक एक्शन है। तो जो ऑप्शन फर्स्ट है क्या है, Darwin's finches of Galapagos island. तो वहाँ पे क्या था, अ, बहुत सारा टर्टल वहाँ पे चला गया था और जो वहाँ पे पहले से बर्ड्स थे वो सारे एलिमिनेट हो गए थे। अ, डार्विन फिंचेस या, अ, बहुत सारे वहाँ पे अलग-अलग वैरायटी के बर्ड्स थे जो धीरे-धीरे क्या हो रहे थे, हट रहे थे। वो मतलब नेचुरल फेनोमेना था, वो एंथ्रोपोजेनिक एक्शन नहीं था, मैन मेड एक्शन नहीं था, वो खुद से ही हुआ था। नेक्स्ट है हर्बिसाइड रेजिस्टेंट वीड्स। तो ये तो क्या है, मैन मेड है, क्योंकि वीड्स में हर्बिसाइड कौन, अ, ये डालता है, मैन डालता है। देन है ड्रग रेजिस्टेंट यूकैरियोट्स। तो यूकैरियोट्स जो कि ड्रग से रेजिस्टेंट है, किसके कारण, ये क्या है, मैन मेड है। जब तक मैन उस पर, अ, एक्सपेरिमेंट नहीं करेगा तब तक क्या है, वो रेजिस्टेंट नहीं होगा। देन है man created breeds of domesticated animal like dogs. अलग-अलग ब्रीड अभी हम लोग जैसे, अ, प्लांट्स में भी बहुत सारे ब्रीड्स हम लोग डेवलप कर रहे हैं, तो ये सारा मैन मेड है। इसी तरह हम लोग, अ, डॉग या फिर चूहा, बंदर, ये सब का अलग-अलग ब्रीड डेवलप करने का कोशिश कर रहे हैं, तो ये सारा मैन मेड है। तो कौन-कौन सा होगा, बी होगा, सी होगा और डी होगा, ये तीनों होगा। इसका आंसर क्या हो जाना चाहिए, बी, सी एंड डी तीनों। तो इसका ऑप्शन थर्ड सही होगा, बी, सी एंड डी। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर 45 की तरफ। हम्म। Identify the wrong statement with reference to immunity. ये जो है ह्यूमन, अ, हेल्थ एंड डिजीज का क्वेश्चन है और यहाँ पे जो ये जो सेक्शन है लाइक पैसिव इम्यूनिटी और एक्टिव इम्यूनिटी, बहुत बार क्वेश्चन आया है और बहुत कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन होता है। मतलब एक वर्ड का बस डिफरेंस रहता है और उस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इसका ऑप्शन हम लोग देखते हैं। फर्स्ट क्या है, when expose to antigen living और dead antibodies are produce in the host body, it is called active immunity. Active immunity क्या होता है, जो हम लोग के बॉडी में पहले से ही जो एंटीबॉडी प्रेजेंट है वो लाइक अगर हम लोग को, फीवर हो रहा है या फिर हाँ मान लेते हैं कि थोड़ा बहुत फीवर हो रहा है, तो वो थोड़ा बहुत फीवर क्या है, थोड़े मतलब अगर हम लोग उसमें ज़्यादा उतना ज़्यादा मतलब अप्रॉक्स मानते हैं हंड्रेड हंड्रेड फीवर है या फिर नाइन्टी नाइन फीवर है, और अगर हम लोग उस दिन दवा अगर नहीं लिए, नेक्स्ट दिन जाकर के दवा लेना पड़ा अगर ज़्यादा हुआ तो, तो अगर उतना फीवर है तो हम लोग का बॉडी क्या है सर्वाइव कर सकता है। तो वहाँ पे हम लोग के बॉडी में खुद से क्या है एंटीबॉडी प्रोड्यूस हो रहा है जो कि फीवर को दूर करने का ये काम करता है, ठीक है। तो वो हो गया एक्टिव इम्यूनिटी। और दूसरा और पैसिव इम्यूनिटी क्या है, जब हम लोग किसी भी चीज़ को दूर करने के लिए बाहर से कोई चीज़ हम लोग लेते हैं तो वो सारा क्या है पैसिव इम्यूनिटी है। लाइक हम लोग को अगर सांप काट लिया तो <laughs> मतलब वो पॉइजनस होता है, तो हम लोग को बाहर से क्या लेना पड़ेगा, एंटीबॉडी लेना पड़ेगा, एंटीवेनम लेना पड़ेगा जो उस पॉइजन को क्या करे, अच्छे तरीके से उसको वहाँ से हटा दे, तो वो क्या है पैसिव इम्यूनिटी है। देन है when readymade antibody are directly given it is called passive immunity. तो फर्स्ट सही है क्योंकि बोल रहा है कि प्रोड्यूस इन द होस्ट, यानी होस्ट में ही प्रोड्यूस होगा कोई एंटीबॉडी। और देन है यहाँ पे ये पैसिव इम्यूनिटी जो कि रेडीमेड यानी कि बाहर से, जो हम लोग एंटीबायोटिक लेते हैं वो बाहर से लेते हैं, like penicillin and other streptomycin, ये सब क्या है हम लोग बाहर से लेते हैं, तो ये हो गया passive immunity. Then third active immunity is quick and gives full response. नहीं, ये क्विक नहीं होता है, कैसा होता है, बहुत ही स्लो होता है, क्योंकि हम लोग के बॉडी में खुद से ही प्रोड्यूस हो रहा है तो बहुत ही स्लो काम करेगा। हम लोग किसी भी चीज़ को जल्दी से ठीक करने के लिए क्या करते हैं, हम लोग बाहर से किसी एंटीबॉडी का यूज़ करते हैं, ना कि हम लोग वेट करते हैं कि हम लोग का बॉडी जब पूरा हम लोग के बॉडी का अंदर का इम्यूनिटी जब स्ट्रांग हो जाएगा तब वो ठीक हो। हम लोग चाहते हैं कि कोई भी अगर हम लोग को प्रॉब्लम हो रहा है या फीवर हो या फिर लूज मोशन हो या फिर कुछ भी हो, हम लोग बस बाहर से एंटीबॉडी लेते हैं और क्या करते हैं जल्दी से जल्दी उसको ठीक करने का कोशिश करते हैं। तो जो एक्टिव इम्यूनिटी होता है बहुत स्लो होता है, लेकिन जो पैसिव इम्यूनिटी यानी जो बाहर से एंटीबॉडी लेते हैं वो बहुत ही फास्ट होता है। तो यहाँ पे रॉन्ग पूछा था, तो रॉन्ग कौन सा है, ऑप्शन थर्ड, क्योंकि बोल रहा है कि एक्टिव इम्यूनिटी इज क्विक, लेकिन एक्टिव इम्यूनिटी जो हम लोग के बॉडी के अंदर खुद होता है वो बहुत ही स्लो होता है, उसको होने में टाइम लगता है। और अगर हम लोग जैसे फीवर का दवा खा खाते हैं तो हम लोग को आधे घंटे या एक घंटे के बाद क्या है स्वेटिंग होने लगता है, पसीना आने लगता है, क्योंकि वो दवा असर करने लगता है। लेकिन अगर हम लोग इसी तरह छोड़ दे, दवा नहीं खाएं, तो तीन या चार घंटे के बाद क्या होता है फीवर धीरे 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 उतरता है। तो वो उसमें क्या है एक्टिव इम्यूनिटी वर्क करता है जो कि बहुत स्लो होता है। This is clear to all ना। आगे बढ़ते हैं, अगर किसी को कोई कोई भी प्रॉब्लम है तो वो चैट बॉक्स में लिख सकता है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स की तरफ।
Question number 46 is by which method was a new breed Hisardale of sheep form by using Bikaneri ewes and Merino rams. ये जो क्वेश्चन है कहाँ का है, स्ट्रेटजी एंड फूड इन्हांसमेंट का है, जहाँ पे प्लांट ब्रीडिंग और, अ, आगे एनिमल ब्रीडिंग के बारे में दिया हुआ है, जिसमें तीन टाइप का ब्रीडिंग या क्रॉसिंग के बारे में है। एक आउट क्रॉसिंग है, एक क्रॉस ब्रीडिंग है और एक और है इंटर स्पेसिफिक ब्रीडिंग। ठीक है, तो इसमें जो है क्रॉस ब्रीडिंग में दिया हुआ है कि एक अलग तरह का सीप का ब्रीड बनाया गया जो कि दो अलग-अलग क्या था, ब्रीड से बनाया गया था। नॉट द अलग स्पीसीज, मतलब नॉट द डिफरेंट स्पीसीज, अलग ब्रीड था। इंटर स्पेसिफिक होता तो अलग स्पीसीज होता है, और यहाँ पे दो अलग ब्रीड है, अ, इसलिए उसको क्या बोलते हैं, cross breeding. Bikaneri ewes and Merino rams, ये दोनों को मिला करके एक अलग तरह का सीप बनाया गया था। तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन थर्ड हो जाएगा। ऑलराइट, नीचे हम लोग नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 47। क्वेश्चन नंबर 47 है, हाँ, क्वेश्चन नंबर 47 है, identify the correct statement with reference to human digestive system. ये कहाँ का है, डाइजेस्टिव सिस्टम का ये है, ह्यूमन फिजियोलॉजी का फर्स्ट चैप्टर। तो फर्स्ट ऑप्शन पढ़ते हैं, ileums open into a small intestine. नहीं, अ स्मॉल इंटेस्टाइन का मिडल पार्ट है क्या, इलियम, ये उसमें ओपन थोड़ी होता है। अ स्मॉल इंटेस्टाइन में ओपन कौन होता है, डुओडेनम ओपन होता है। तो ये तो क्या हो गया, गलत हो गया, यहाँ पूछा है करेक्ट। देन अगेन है क्या, serosa is the inner most layer of the alimentary canal. तो हम लोग लेयर क्या पढ़ते हैं, ये आउटर मोस्ट होता है serosa, then muscularis, then सब म्यूकोसा, देन म्यूकोसा। तो यहाँ पे सिरोसा बोल रहा है क्या, इनर मोस्ट, तो ये तो गलत हो गया क्योंकि, अ, इनर मोस्ट कौन होता है, म्यूकोसा होता है, नॉट द सिरोसा। तो ये दोनों भी, ये, ये दोनों क्या है, गलत है। देन है ileum is highly coiled part, हाँ ये सही है क्योंकि कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर जो डाइजेस्टिव सिस्टम में होता है वो होता है इलियम का, और ये सबसे ज़्यादा लंबा स्मॉल इंटेस्टाइन का सबसे लॉन्गेस्ट पार्ट कौन सा होता है, इलियम होता है, और सबसे हाईली क्वाइल्ड होता है, बिल्कुल इस तरह से बहुत ज़्यादा क्वाइल्ड होता है ये पार्ट। तो ये क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। नेक्स्ट पढ़ लेते हैं हम लोग, vermiform appendix arises from duodenum. गलत है क्योंकि वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स होता है या फिर इस, जिसको हम लोग अपेंडिक्स या अपेंडिक्स बोलते हैं नॉर्मल लैंग्वेज में, वो कहाँ से अराइज होता है, वो लार्ज इंटेस्टाइन के फर्स्ट पार्ट सीकम से अराइज होता है।
सीकम से अराइज होता है। सीकम, कोलन और रेक्टम ये तीनों लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट है, जिसके फर्स्ट पार्ट सीकम से क्या है, वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स होता है और जो कि एक वेस्टिजियल ऑर्गन है जिसका हम लोग के बॉडी में किसी तरह का कोई भी काम नहीं है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, ये अपेंडिक्स स्वेलन हो जाता है और स्वेलन होने के कारण डॉक्टर को क्या कर, करना पड़ता है, ऑपरेशन करके उसको निकालना पड़ता है, क्योंकि वो हम लोग को तकलीफ देता है। लेकिन उसको निकालने से हम लोग के बॉडी पे किसी तरह का कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता है, क्योंकि इसका कोई काम ही नहीं है, वेस्टिजियल ऑर्गन है। जैसे सांप में पहले पैर था लेकिन उसके पास पैर का कोई काम नहीं रहा, तो क्या हुआ, उसका पैर धीरे धीरे ख़त्म हो गया। ऐसा मतलब माना जाता है, अब पता नहीं सही है या फिर नहीं, लेकिन ऐसा माना जाता है। तो जो वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स है ये क्या है, वेस्टिजियल ऑर्गन है और ये सीकम से अराइज होता है, ना कि ड्यूओडेनम से। तो ये फर्स्ट, सेकंड और थर्ड तीनों गलत है। इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है, option three, ileum is a highly coiled part. Alright, forty seven हो गया। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं फोर्टी एट पे। आज हम लोग सिक्सटी तक कंप्लीट कर लेंगे और फिर कल हम लोग ये पूरा biology का जो नाइन्टी क्वेश्चन है पूरा का पूरा कंप्लीट कर लेंगे। फोर्टी एट पे चलते हैं। हम्म। फिर से आ गया मैच द फॉलोइंग। बोले थे हम कि बहुत सारा इसमें मैच द फॉलोइंग है। यहाँ पे भी सिर्फ एक या दो से ही पता चल जाएगा। ये जो मैच द फॉलोइंग है ये कहाँ से है, माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर से है। और उसमें मतलब हर साल इससे मैच द फॉलोइंग या किसी तरह का क्वेश्चन आता ही आता है, क्योंकि इसका जो है बहुत ही कंफ्यूजिंग, इसका बहुत सारा ऑप्शन जो है बहुत कंफ्यूजिंग रहता है, याद नहीं हो पाता है कि कौन सा बैक्टीरिया या कौन सा फंजाई क्या प्रोड्यूस करता है क्या नहीं करता है। तो यहाँ पे जो याद है सबसे पहले सिर्फ हम लोग उसको देखेंगे। लाइक यहाँ जो फर्स्ट ऑप्शन है क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिसियम, सॉरी क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम, ठीक है। ये जो है यहाँ पे ये दिख रहा है ब्यूट, और ये जो है क्या प्रोड्यूस करता है, ब्यूटायरिक एसिड। तो ए का क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। ये याद रखने का एक ट्रिक है यहाँ पे, जैसे ब्यूट है तो यहाँ पे ब्यूटायरिक एसिड ऑलमोस्ट सबको याद होगा इसी से। ए का टू, यहाँ पे ए का टू दिख रहा है ऑप्शन सेकंड में, तो और किसी में दिख तो नहीं रहा है ए का टू, तो यही आंसर सही होगा। अगर चाहते हैं दूसरा भी मैच करना तो कर सकते हैं, जो भी याद हो। लाइक एस्परगिलस निगर, ये क्या प्रोड्यूस करता है, सिट्रिक एसिड, तो डी का थ्री, यहाँ डी का थ्री, तो डी का थ्री अगर हम लोग मैच करते हैं तो यहाँ पे दो में है, लेकिन ए से ही क्या हुआ, सारा ऑप्शन सही हो गया, तो ऑप्शन टू सही हो जाएगा इसका, सिर्फ एक से ही बन गया। फोर्टी एट भी हो गया। किसी को इसमें प्रॉब्लम है? फोर्टी एट, देन हम लोग चलते हैं फोर्टी नाइन पे।
Here is the 49. Presence of which of the following conditions in urine are indicative of diabetes mellitus? यानी यूरिन, यूरिन में ऐसा क्या प्रेजेंट होता है जो इंडिकेट करता है डायबिटीज़ मेलाइटस को। एक और होता है जिसको हम लोग डाय-, डायबिटीज़ इंसिपिडस बोलते हैं, डायबिटीज़ इंसिपिडस ये जो है एडीएच के कारण होता है, एंटी डाययूरेटिक हार्मोन के कारण होता है। लेकिन जो डायबिटीज़ मेलाइटस है वो किसके कारण होता है? ये एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट जो है ना, उसमें एक्सक्रीशन जो चैप्टर है उसमें दिया हुआ है कि ग्लूकोसूरिया या फिर कीटोन्यूरिया के प्रेजेंस के कारण क्या होता है, डायबिटीज़ मेलाइटस होता है। यहाँ पे, उम, कीटोनुरिया दो में है तो ये दोनों में कंफ्यूजन हो सकता है। लेकिन यूरेमिया क्या है, अलग कंडीशन है जिसमें यूरिन में ब्लड आने लगता है, उसको हम लोग यूरेमिया बोलते हैं। ये तो होगा नहीं, ये भी नहीं होगा सेकंड। और हाइपरग्लाइसेमिया ये अलग कंडीशन है, रीनल कै-, अ, कैलकुली जिसमें स्टोन होता है उसको बोलते हैं। तो ये हम लोग ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते हैं इस तरह से। तो क्या हो जाएगा, 49 का ऑप्शन थर्ड हो जाएगा करेक्ट आंसर। आगे चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 50, 10 क्वेश्चन और है बस। Floridean starch has a structure similar to, ये जो है फ्लोरिडेन स्टार्च क्या है, रेड एल्गी में फूड के मॉलिक्यूल के फॉर्म में प्रेजेंट रहता है, ठीक है, रेड एल्गी में होता है। और ये किसके सिमिलर है, तो ये सब याद करने वाला चीज़ है, समझने वाला चीज़ नहीं है, बस रट्टा मार के रखो, जितने बार NCERT हो सके उतने बार रिवीजन करो। क्या होगा इसमें, आ, इसका स्ट्रक्चर अमाइलोपेक्टिन और ग्लाइकोजेन से मैच करता है। ये सारा प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है और इतना इजी इजी क्वेश्चन है, NCERT लाइन बाय लाइन है। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर 51। इसमें किसी को कोई प्रॉब्लम है, ऑप्शन 2 होगा अमाइलोपेक्टिन एंड ग्लाइकोजेन। 51 है, select the option including all S T D S, sexually transmitted disease. यानी ऐसा कौन सा ऑप्शन है जिसमें सिर्फ और सिर्फ एस टी डी है, यानी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज। फर्स्ट है, अ, गोनोरिया है, सिफिलिस, जेनिटल हर्प्स, ये तीनों सही है। देन मलेरिया, मलेरिया तो मच्छर से होता है ना, वो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज थोड़ी है। देन इसमें भी मलेरिया है तो ये भी नहीं होगा। देन यहाँ पे कैंसर है तो इस, ये भी गलत हो गया, यानी ये तीनों गलत हो गया। करेक्ट ऑप्शन क्या है, फर्स्ट, ये तीनों है sexually transmitted disease, S T D S बोलते हैं, या अभी इसका चेंज हो गया है, एस टी आई हो गया है, इन्फेक्शन, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन इसको बोला जाता है। न्यू वाला जो NCERT है उसमें दिया हुआ है।
नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 52, फिर से आ गया मैच द फॉलोइंग, सबसे सबसे इजी क्वेश्चन और मतलब बोनस समझ सकते हैं इसको हम लोग। यहाँ पे मियोसिस के रिस्पेक्ट में कौन सा ऑप्शन सही है वो पूछ रहा है। तो जो मियोसिस में जो पहला जो होता है प्रोफेज, उसमें पाँच स्टेप हम लोग को पढ़ने को मिलता है, लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पैकेटीन, डिप्लोटीन और डाइकेनेसिस। ये पाँच स्टेप होता है जिसमें जो जाइगोटीन है उसमें क्या होता है, सिनेप्सिस का फॉर्मेशन होता है। जो फर्स्ट वाला है उसमें धीरे धीरे क्या होता है, क्रोमोसोम कंडेंस होने लगता है या डिजॉल्व होने लगता है वो। और फिर जाइगोटीन है जिसमें क्या होता है, सिनेप्सिस का फॉर्मेशन होता है। पैकेटिन जो कि सबसे लंबा है प्रोसेस, पैकेटिन जिसमें कि होता है क्या, क्रॉसिंग ओवर होता है, सबसे लंबा प्रोसेस बी का थ्री, इसमें ए का क्या है फोर, इसमें भी सिर्फ और सिर्फ एक से ही हो गया। जाइगोटीन में क्या होता है, सिनेप्सिस, ए का फोर, देन क्या है बी, pachytene क्रॉसिंग ओवर, बी का थ्री, सी का टू, डिप्लोटीन चियाज्माटा फॉर्मेशन होता है जिसमें सिर्फ और सिर्फ क्रॉसिंग ओवर वाला जो प्लेस है वो वैसे का वैसा रहता है, बाकी सारा क्या है डिफरेंट हो जाता है, लाइक इस तरह का कुछ फॉर्मेशन बनता है। देन है डायकाइनेसिस जो कि सबसे लास्ट स्टेप है जिसमें टर्मिनल, टर्मिनलाइजेशन होता है किसका, चियाज्माटा का, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा, ऑप्शन सेकंड हो जाएगा, सिर्फ फर्स्ट वाले से ही पता चल रहा है। देन हम लोग आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 53। और जितना आज ये इसका जो पीडीएफ है आप लोगों को कहाँ पे मिल जाएगा, ये Telegram channel जिसको आप लोग सर्च कर सकते हैं punita singh के नाम से, वहाँ पे पीडीएफ मिल जाएगा। और जो भी इस चैनल पे न्यू है वो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स को भी बताएँ कि यहाँ पे अभी क्वेश्चन प्रैक्टिस चल रहे हैं neet के लिए। और बहुत सारे इसमें अभी हम शॉर्ट नोट्स का वीडियो बनाने वाले हैं, पीडीएफ वगैरह अपलोड करने वाले हैं, तो अपने फ्रेंड्स वगैरह को ये वीडियो शेयर करिए, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 53 के तरफ। आज हम लोग क्वेश्चन नंबर 60 तक कंप्लीट कर लेंगे। Which of the following pair is unicellular algae, is of unicellular algae. तो ये भी कहाँ का है, प्लांट किंगडम का क्वेश्चन है जिसमें कि दो ही यूनिसेलुलर एल्गी के बारे में बताया गया है। एक तो है क्लोरेला एंड देन दूसरा है स्पाइरुलिना, जिसको हम लोग सिंगल सेल प्रोटीन में भी यूज़ करते हैं, ठीक है। और क्लोरेला है जिसको हम लोग स्पेस फूड के रूप में भी यूज़ करते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन फोर्थ हो जाएगा। देन है question number 54, which of the following hormones level will cause release of ovum या ovulation from the Graafian follicle. एक जो ह्यूमन रिप्रोडक्शन है वहाँ पे एक ग्राफ दिया हुआ है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, उसमें बहुत सारा हार्मोन के बारे में दिया है कि ओवुलेशन के टाइम में कौन सा हार्मोन क्या है, हाई होता है, कौन सा लो होता है। ऑप्शन पढ़ते हैं, high concentration of oestrogen, high concentration of progestogen, then low concentration of L H, low concentration of S H. तो जो ओवुलेशन होता है उस टाइम में एल एच क्या होता है, बहुत हाई होता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, एल एच सर्ज बोलते हैं। देन एस्ट्रोजन क्या होता है, हाई होता है, और प्रोजेस्ट्रोजन क्या होता है, बहुत लो होता है। जब ये हाई होगा तो क्या बनाएगा, ये कॉर्पस ल्यूटियम का फॉर्मेशन करता है। तो यहाँ पे कौन सा सही लग रहा है, एस्ट्रोजन का लेवल हाई होगा तब क्या होगा, ओवुलेशन होगा, यानी कि ओवम का फॉर्मेशन होगा। और ये हाई होना चाहिए था, ये भी हाई होना चाहिए, तो ऑप्शन फर्स्ट सही हो जाएगा इसका। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 55। देखिए फिर से आ गया मैच द फॉलोइंग। क्या है इसमें, फिर से हम लोग देख लेते हैं कि कौन सा होना चाहिए, एक या दो से ही पता चल जाएगा। बीटी कॉटन डायरेक्ट है, ए का फोर, बैसिलस थुरिंजिएंसिस ए का फोर है सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन फर्स्ट में, तो आंसर क्या हो जाएगा, यही हो जाएगा। टाइम सेविंग क्वेश्चन है, जितना भी ये सारा टाइम सेविंग क्वेश्चन है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, इजी था। क्वेश्चन नंबर 56 हो गया, 50 नहीं कौन सा था, द नेक्स्ट है लास्ट क्वेश्चन, आज का सबसे सबसे लास्ट क्वेश्चन। हम्म, फिर से मैच द फॉलोइंग आ गया, इसको भी हम लोग कर लेते हैं इजी वे में। हम्म, यहाँ पे पूछ रहा है कि ग्रासलैंड इकोसिस्टम का मैच करना है। बहुत सारा ट्रॉफिक लेवल दिया हुआ है और कौन से ट्रॉफिक लेवल में कौन-कौन सा यहाँ पे एनिमल या फिर कौन-कौन सा प्लांट वहाँ पे होगा उसके बारे में पूछा जा रहा है। तो सबसे पहले तो जो सबसे फ-, एक तरह का पिरामिड होता है, जो फर्स्ट ट्रॉपिक लेवल होता है, यहाँ पे चा-, बन गया चार। जो फर्स्ट ट्रॉपिक लेवल होता है वो क्या होता है, प्रोड्यूसर होता है। और प्रोड्यूसर कौन है, मेनली ग्रास है, हरा हरा ग्रास, घास। हम्म, यहाँ पे हम लोग बना लेते हैं क्या, green green grass first trophic level में होता है फर्स्ट। यहाँ पे देखें सी है first trophic level, first trophic level का ग्रास, सी का फोर, यहाँ पे सी का फोर सिर्फ और सिर्फ एक ऑप्शन में है, तो इसका ऑप्शन फर्स्ट ही करेक्ट होगा। आप लोग अलग से मैच भी कर सकते हैं, लेकिन टाइम सेविंग ऐसा क्वेश्चन है जो कि टाइम सेव कर रहा है। तो आज हम लोग यहाँ तक रहने देते हैं। Thank you for watching the full video. जो भी यहाँ तक अगर पहुँच तो वो पढ़ाई को लेकर के कंसिस्टेंट है। और thank you so much for watching my full video. और इसी तरह कंसिस्टेंसी बना करके रखिए, daily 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 approx hundred question NEET का प्रीवियस ईयर या फिर किसी भी रेफरेंस बुक से या कहीं से भी क्वेश्चन मिले सिर्फ और सिर्फ, अ, सॉल्व करते जाइए, तो ज़रूर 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 से ज़रूर neet में सिलेक्शन होगा। हम खुद मतलब इतना प्रैक्टिस कर रहे हैं, डेली अप्रॉक्स हम इतना सारा क्विज देते हैं, 300 टू 400 क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, तब जाकर इतने अच्छे से याद हुआ है।
तो अभी जो भी बिगनर्स हैं वो सब डेली डेली बहुत सारा क्वेश्चन प्रैक्टिस करें। तो आज के लिए इतना रहने देते हैं, ठीक है। और इस चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स लोग के साथ शेयर करें और अगर पूरा सेशन अच्छा लगा तो उसको लाइक करें।